अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूं इकरा। 7 डेज सीरीज़ का आज है Day 6. आप सबने बहुत सारे कमेंट्स किए थे कि lawn और कॉटन के जो सूट्स होते हैं उनके साथ जो बड़े वाले कॉटन के दुपट्टे होते हैं उनसे हम किस तरह से हिजाब वेयर करें, क्योंकि इन दुपट्टों के साथ अलग से हिजाब बांधना और फिर इन दुपट्टों को कैरी करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो इसके लिए आज मैं 3 हिजाब स्टाइल्स आपके साथ शेयर कर रही हूँ। फर्स्ट स्टाइल के लिए एक साइड को छोटा एक साइड को बड़ा लेना है, आगे से फोल्ड करके इस तरह से नेक पर पिन अप कर लेना है और जो बड़ा वाला पार्ट है उसे इस तरह से घुमाकर दूसरी तरफ ले जाना है और फिर एक एक करके लेयर्स लेना शुरू कर देना है। जब हम इनमें लेयर्स ले लेते हैं तो हमें पिन लगाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये खुद सेट हो जाता है, ये बार बार आपको परेशान नहीं करेगा। अगर आप चाहें तो शोल्डर पर पिन अप कर सकती हैं। सेकेंड स्टाइल के लिए भी नेक पर इस तरह से पिन अप कर लेना है और जो छोटा वाला पार्ट है उसे वापस अपने सर पर इस तरह से रख लेना है और एक एक करके लेयर्स लेना शुरू करनी है। आपको हर लेयर पे पिन लगाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है और जब आप 3-4 लेयर्स ले लें तो एक पिन लगा लेना है तो वो ख़ुद सेट हो जाती हैं। और जो बड़ा वाला पार्ट है उसे इस तरह से घुमाकर दूसरी तरफ ले जाना है और जो अब इसका जो पार्ट बचा है उसको आधा आगे की तरफ और आधा पीछे की तरफ कर लेना है। ये हिजाब स्टाइल्स जो हैं वो बिल्कुल परेशान नहीं करते, जो जैसा आप सेट करेंगे ना वैसा ही वो सेट रहेंगे। थर्ड स्टाइल के लिए भी एक पार्ट को थोड़ा छोटा लेना है, एक पार्ट को बड़ा लेना है और आगे से फोल्ड करके इस तरह से पिन अप कर लेना है। जो छोटा वाला पार्ट है उसे इस तरह से पहले घुमाकर दूसरी तरफ ले जाना, पिन अप कर दे और जो बड़ा वाला पार्ट है उसे भी इस तरह से आगे से फोल्ड कर कर दूसरी तरफ ले जाकर पिन अप कर दे। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दे, शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलें।